हाई फ्रेंड्स आज आप लोग को दा पाम गार्डेन मेरे जौले वहां का आप लोग को फूल वीडियो आप लोग के सेर करूंगी बिहार सरीप के सो सडाय में है पर अभी मैं दीन का देखती हूं कि क्या क्या हुआ हुआ है उसी साफसे सेर करूंगी फिर नाइट का व्यू और किस तरह से डेकोरेशन रहेगा वह भी आप लोग के साथ सेर करूंगी तो बने रहिएगा आज का पाम ब्लॉग अस्पेसल बन रहा है यानि कि कि किसी को ज़रत हो ना तो यहां आप लोग बुकिंग कर सकते हैं पार्टी फंसन के लिए तो वह पहले मैं देखकर आँग और यह इसका इंट्री है यह इसका इंट्री है अभी मैं आप लोग को लेकर चलती हूं यह इधर है यानि लक्ष में कॉम्पलेक्स के सामने है यह मेरी भॉय सची नहीं है इसे आप लोग इग्नोर करना अभी आप लोग को दिखाते हूं यह भी दिन का है तीन बज रहा है तो दिन के धूप में इस तरह से इधर कीचन की वेवस्ता है और उपर जो रूम दिख रहा होगा हुआ रहने के लिए रूम बना हुआ है एसी आप लोग को गुमाएगी अंतर है यह अभी इस तरह से तो फ्रेंट साल यह स्टेज है सामने और इधर चेयर लगे हुए है और मैं अपर गूम के दिखाती हूँ इस तरह से और इस तरह फ्रेंट से सिटिंग अरेंज्मेंट किया गया है आगे स्टेज और से यह सोफा आगे सोफा फिर पीछे चेयर लगा हुआ है काफि-खुब्सूर्ती से सजाया गया है और यह से अर नाइट में लाइट के साथ और भी अच्छा लगता है और यह है जैसे आपको कोई भी फंक्शन करना हो बर्डे रिंग स्रेमनी कुछ भी एक्स वाइजेट कुछ भी पार्टी करना हो तो आप बुकिंग कर सकते और चलिए अभी उपर ले चलते फ्रेंट्स पर उपर जाने से पहले मैं बता दू नीचे एक हॉल है जहां पर मंडप बगेर आप कर सकते उसका वीडियो लेना मैं भूल गई तो देखिए उपर इस तरह से आईए उसका गैलरी बनी हुई है और एक एक रूम बना हुआ है और रूम काफी अच्छा है फ्रेंट्स दोनों साइड रूम है और अभी देखिए इधर और बनी रहा है यहीं कि अभी इसमें बहुत सारे काम बाकी है मगर मैं बता दू उपर से वीव इस तरह से अच्छा लग रहा देखने में पेर पौधे हैं खुला खुला है और इस तरह से एक बेडरूम का मैं वीडियो दिखा रही हूं तो इस तरह से डबल बेड बेड है अब मैं आपको लेकर के आ गई हूं नाइट में क्यूंकि दीन में दिखाई थी अभी यह नाइट व्यू देखिए कि नाइट व्यू कितना खुबसूरत है तो इसका एड्रेस बता दूं बिहार सरिप के सो सराय में है यह और यहीं पे पुलिस थाना भी है तो अगर कुछ आपको इसके लिए कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं इसका फूल डेटेल फूल जानकारी मैं दे सकती हूं क्योंकि यह हमारे घड के पास का है इसलिए तो चलिए फ्रेंड्स नाइट भी उन्जवाई कीजिए और बिल्कुल रियल रिभी देती हूं फ्रेंड्स यहां पे कोई भी हमें प्रोब्लम नहीं लगा मिंटेनेंस से लेकर के हर चीज बहुत अच्छा था रूम और क्लीनिंग बोलते हैं ना कि सर्विस यहां की सब अच्छी थी और कैटर तो फ्रेंड्स आप खाने का जो भी ओडर देंगे वो आपके हि कि आज की एवीडियो चोटी सी वीडियो है आप लोग को पसंद आई होगी और फ्रेंड्स पूरा एक्ट्वल में खुद में पार्टी में गई थी इसलिए एक एक जगहह पे मैं आप लोग को नहीं लेकर जा पाई पर उमीद करती हूं आप लोग को पसंद आया होगा झाल झाल झाल